Hi friends, welcome to my channel Indian mom in Canada Neha. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो आज मैं आपके सामने फिर से एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर आई हूँ। तो आज की जो ये वीडियो है ये LMIA का पार्ट सेकंड है और मेरे को बहुत सारी रिक्वेस्ट्स आई हैं कि हमें पार्ट सेकंड देखना है। तो फिर मैंने आप सबके लिए सर्च करके ही दोबारा से एक वीडियो बनाई है ताकि जो भी Canada आना चाहते हैं उनको बहुत हेल्प हो जाए। तो इस वीडियो में जो मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ वो है full information of work permit through LMIA। और हाँ, इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक देखिएगा ताकि आपको हर पॉइंट बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। और हाँ, फिर भी अगर आपके माइंड में कोई क्वेश्चंस आते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं डेफिनेटली रिप्लाई करूँगी। ठीक है, तो चलिए फिर आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहले अपनी वीडियो में मैंने बताया था कि LMIA के थ्रू हम वर्क परमिट से Canada में एंट्री ले सकते हैं। तो हम आज बात करते हैं कि वर्क परमिट कितनी तरह के होते हैं। बेसिकली वर्क परमिट दो तरह के होते हैं, ओपन वर्क परमिट और क्लोज पर वर्क परमिट। इन दोनों के थ्रू आप Canada में आ सकते हो। तो पहले हम बात करते हैं कि ओपन वर्क परमिट क्या होता है। ओपन वर्क परमिट में क्या होता है कि आपका स्पाउस ऑलरेडी Canada में होते हैं स्टडी के लिए या किसी वर्क की वजह से, तो वो आपको बुला सकते हैं Canada में। और इसमें क्या होता है, इसमें कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं होती हैं। अगर आप ओपन वर्क परमिट के थ्रू Canada में आते हो तो आप किसी भी प्रोविंस में जाकर जॉब कर सकते हो, किसी भी पोजीशन के लिए जॉब कर सकते हो। मीन्स टू से इसमें कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं होती हैं। दूसरा है close work permit. Close work permit में कुछ रिस्ट्रिक्शंस होती हैं। इसमें आप एक स्पेसिफिक प्रोविंस में जाकर एक स्पेसिफिक पोजीशन के लिए ही काम कर सकते हो, क्योंकि ये वर्क परमिट आपको एम्प्लॉयर भेजते हैं, तो वो जिस पोजीशन के लिए आपको चुनते हैं, अपनी कंपनी के लिए चुनते हैं, तो वो आपको जॉब लेटर में, ऑफ़र लेटर में सब कुछ बताते हैं कि आपको किस पोजीशन के लिए काम करना है और किस प्रोविंस में काम करना है।
तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि आप क्लोज work permit के थ्रू Canada में एंट्री कैसे ले सकते हो। क्लोज work permit के थ्रू आप इंट्रा कंपनी ट्रांसफ़र से Canada आ सकते हो। तो अब आप सोचेंगे कि इंट्रा कंपनी ट्रांसफ़र ये क्या है? तो चलिए मैं आपको एक एग्जांपल देकर समझाती हूँ। सपोज़ आप इंडिया में होंडा कंपनी के साथ काम कर रहे हो और उसकी एक ब्रांच Canada में भी है और Canada में आ, उनको एक स्पेसिफिक एम्प्लॉय चाहिए जिसकी रिक्वायरमेंट उनको है बट उन्हें Canada में वो एम्प्लॉय नहीं मिल रहा। तो क्या होता है कि आपकी कंपनी आपको Canada में भेज देती है ऑफ़र लेटर देकर तो इसके थ्रू आप इजीली Canada आ सकते हो थ्रू क्लोज work permit. और हाँ, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको इंट्रा कंपनी ट्रांसफ़र के थ्रू एंट्री नहीं मिल रही है तो और भी बहुत से मेथड हैं। दूसरा मेथड ये है कि आप एक्सटर्नल वेबसाइट्स पर जाकर चेक करिए कि कौन सी कंपनी को आ, किसी स्पेसिफिक पोजीशन के लिए आपकी ज़रूरत है। तो और आपको ये भी साथ में चेक करना है कि वो इंटरनेशनल कैंडिडेट्स को ले रहे हैं। अगर उनको इंटरनेशनल कैंडिडेट चाहिए और आप उस पोस्ट के लिए एलिजिबल हो तो डेफिनेटली आप अप्लाई कर सकते हो। और हाँ, आप एचआरस को भी कांटेक्ट कर सकते हो, जॉब पोर्टल्स होते हैं आप उनको भी कांटेक्ट कर सकते हो, आप अपने लिंक बना सकते हो, आप उनसे नॉलेज ले सकते हो, आपकी हेल्प के लिए वो हमेशा रेडी रहते हैं। तो इस थ्रू आप क्लोज work permit easily ले सकते हो। और हाँ, आपको ये close work permit LMIA के थ्रू ही मिलता है। LMIA की full form labour market impact assessment होती है। इसके थ्रू ही आपको जॉब लेटर दिया जाता है ताकि आप इजीली लीगली Canada में एंट्री ले सको। तो अब हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि हम इसे अप्लाई कैसे करें। तो इसे आप किसी लीगल प्रैक्टिशनर से, कंसल्टेंसी से भी अप्लाई करवा सकते हो और आप इसको खुद भी अप्लाई कर सकते हो। बहुत डिफ़िकल्ट टास्क नहीं है, क्योंकि हम जब इस काम में जितना खुद से इन्वॉल्व होंगे हमें नॉलेज और भी बनती जाएगी और हम इजीली अप्लाई कर सकते हैं। तो इसको अप्लाई करने के दो मेथड्स होते हैं। आप Canada गवर्नमेंट वेबसाइट पर जाइए, उसमें इसको अप्लाई करने के दो मेथड्स हैं, paper based method and online method.
कुछ लोग पेपर बेस्ड मेथड अप्लाई करते हैं और कुछ लोग ऑनलाइन, बट मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप ऑनलाइन मेथड अप्लाई कीजिए, इजी होता है और ये लॉन्ग प्रोसेस नहीं है। ऑन द अदर साइड जो पेपर बेस्ड मेथड होता है वो थोड़ा सा लॉन्ग पड़ जाता है, बिकॉज़ आप लेटर डालोगे, वो मेल के थ्रू जाएगी, फिर उसका रिप्लाई आएगा, तो वो प्रोसेस थोड़ा लंबा हो जाता है। और जो ऑनलाइन प्रोसेस होता है उसमें वो आपका अलग से अकाउंट बन जाता है और उसमें जो, जो भी डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है वो जब आप पेपर सबमिट करते हो एक घंटे के बाद आपको बता देते हैं कि आपको क्या-क्या और डॉक्यूमेंट्स भेजने हैं, उनको क्या-क्या रिक्वायरमेंट है, तो आप फिर वो लेटर्स इकट्ठे करके थ्रू ऑनलाइन इजीली सेंड कर सकते हो। इसमें आपका टाइम वेस्ट नहीं होता। और हाँ, अगर हम क्लोज़ work permit की बात करें तो इसमें आपको 155 डॉलर पे करने होते हैं और ओपन work permit में अपने स्पाउस के लिए आपको 100 डॉलर्स पे करने होते हैं। इसके अलावा कोई चार्जेस नहीं होते। तो अगर आपको आपके एम्प्लॉयर डिमांड कर रहे हैं कि उन आपको इतना पे करना पड़ेगा या इतनी चीज़ की रिक्वायरमेंट है, तो आप ऐसा मत कीजिए, बिकॉज़ बहुत सी फेक कंसल्टेंसीज भी होती हैं जो आपको पैसे के लिए बोलती हैं, तो मोस्टली चांसेस होते हैं कि वो फेक ही हैं। तो आप अपनी मनी टाइम वेस्ट मत कीजिए उनके साथ, तो बिकॉज़ वो फ्रॉड हो सकती हैं। और हाँ, अगर आप एम्प्लॉयर के थ्रू लाइक LMIA के थ्रू आते हैं Canada में, तो कुछ कंपनीज़ क्या करती हैं, देखिए अगर उनको रियली आपकी ज़रूरत है किसी पोजीशन के लिए, अपनी कंपनी के लिए, तो वो क्या करते हैं, आपको ट्रैवल चार्जेस और स्टे करने के चार्जेस वो सब कुछ फ्री कर देते हैं, उन आपसे कुछ चार्ज नहीं करते। बट कुछ केसेस में क्या होता है कि आपको जॉब लेटर दे दिया जाता है, बट वो कहते हैं कि अपनी ट्रैवल फ़ीस और आपका स्टे करने का सारा खर्चा आपको खुद से उठाना पड़ेगा। तो इसमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये तो वैसे ही होता है जैसे हम इंडिया में सपोज़ हमारी आउट ऑफ स्टेट जॉब लगती है तो हम खुद से अपना ट्रैवल चार्जेस लगाते हैं और जहाँ पे हमें स्टे करना होता है उसका रेंट वगैरह हम खुद से पे करते हैं, तो ये फ्रॉड नहीं होता, तो आप ऐसा कर सकते हो। तो आप सबके लिए एक और खुशखबरी है। पहले जब हम ये प्रोसेस शुरू करते थे Canada में एंट्री के लिए क्लोज़ work permit और ओपन work permit, इसके लिए हमें अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करने के लिए, सारी फॉर्मेलिटीज़ पूरी करने के लिए, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो थर्टी डेज़ का टाइम दिया जाता था।
और अब वो टाइम पीरियड 90 डेज़ का हो गया है तो अगर आपके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है तो आप उसको बनवाने के लिए इजीली अप्लाई कर सकते हो बिकॉज़ टाइम पीरियड बढ़ गया है। और हाँ कोविड की वजह से ये प्रोसेस बंद हो गया था या स्लो बोल लीजिए, स्लो हो गया था, बट अब फिर से ये टोटली ओपन है। तो अब आपके पास अच्छा मौका है, आप Canada इजीली आ सकते हो और सभी डॉक्यूमेंट्स अपने कंप्लीट करके, रूल्स एंड रेगुलेशंस फॉलो करके Canada में एंट्री ले सकते हो। तो ये था मेरा आज का वीडियो। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सबको बहुत अच्छी से समझ में आ गया होगा कि work permit LMIA के थ्रू हम कैसे ले सकते हैं। और फिर भी अगर आपको कोई क्यूरीज़ हैं तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, तो मैं डेफिनेटली एक वीडियो बनाऊंगी। और हाँ, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप वो कौन-कौन सी कैटेगरीज़ हैं जिनके थ्रू हम इजीली work permit ले सकते हैं, किन कैटेगरीज़ की यहाँ पे डिमांड है। तो अगर आपको वो कैटेगरीज़ जाननी है तो मुझे प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, डेफिनेटली मैं आपको बताऊंगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तो मिलती हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then bye.